प्रेंड वेलकम टू माई चैनल देवराज मुजिक एंड फिल्म्स तो यारो आप सब कैसे हो आज आपके लिए लाएं बहुत ही खास वीडियो भाई वह ब्लॉग कैसा है कि अब हम जैसे डिस्प्ले पेंटिंग करते हैं जैसे अपने शोरूम देखे होंगे आपने बहुत स तरीके से डिसाइन होते हैं अलगलग तरीके से मदब डिस्प्ले सजाए जाते हैं बहुत से शोरूम वाले करते हैं कलर से करते हैं थर्मागोल से करते हैं कपड़े से करते हैं पेपर से करते हैं बहुत से तरीके से डेकोरेशन होती है वह तो डिस्प्ले की तो लेकिन आज अगर आपका 10 x 20 का अगर डिस्प्लेय है तो यह 25 रुपे की जो एक फैविक रील की बॉटल आती है वो एक बॉटल एक कलर की काफी बढ़ती है तो ऐसे आपको पांचे कलर ले लेने देखो मैंने इस तरीके से देखो ले लिए हैं कलर मैं आपको दिखा दूँ कि अगर देखो यह कलर है मैं इतने कलर लिया है साथ में गोल्डन कलर मात्र कोई भी इसे आपको मिनिममम 15 से 20 रुपे 25 रुपे तक की मिल जाएगी मिनिममम 20 रुप पच्छी रुपे में आती है यह एक बॉटल देखिए फैविक कलर की बॉटल है तो इसे लेना है भाई इस इसमें सिरफ पानी मिक्स करते हैं और कुछ नहीं करते हैं अगर जैसे आपको गलास के अंदर यूज करना है तो जाना लग रहा है तो पानी मिक्स करके आप यूज कर सकते हो और इसे कौन कर सकता है जो ड्राइंग जानता हो तो पेंटिंग जानता हो जो सीख रहे हैं वो मात्र मिम नंबर के सब्से मिलते हैं यह स्टार्ट होते हैं तो लेत्रिंग की लिए नीम कोई से ब्रॉस लेने मैं आपको बता देता हूं कोई प्रश लेने चीह नंबर के तो एक नंबर चार नंबर छे नंबर आठ नंबर नंबर दस नंबर और लाश्ट में 12 आता है तो ये नंबर के आप ब्रश ले सकते हों और उससे आप पेंटिंग कर सकते तो मात्र भाई ये पांच सुर्वे आप लगा के मिनिमम एक रोच का आप डेड़ से दो हैर कमा सकते हो लेकिन ये जो कलर है ये सिरफ एक ही टैम पर यूज होंगे उसके बाद में आपको नए कलर लेने पढ़ने के दस पंदरा भाई दस की जो ग्लास है उसके लिए खाली ये यूज होता है तो खाली एक ही बॉटल है ज्यादा चलेगी नहीं तो वह सबसे आपको हर डिस्प्ले के लिए जैसे आपको मात्रा बढ़ रही है वैसे आपको कलर भी बढ़ाने है तो भाई और लेने हैं साथ में चौक दागा लेना है देखिए नॉ ले लिए मेज़ेव ले लिए मेज़ेव कोई भी ले लीजिए देखिए मेज़ेव कोई भी ले लीजिए ये भी चलेगी माक के लिए साइस के लिए और अब इसे बनाना कैसे है और कैसे बनाते हैं मैं आपको प्रैक्टिकल मैं भाई बना के दिखाऊंगा तो आज चलते ह मेरे एक दोस्त के शोरूम में जो सूट का शोरूम है सांता कुरूस लिंकिंग रोड पे तो उन्होंने वैसे बोला भी था ग्लास पेंटिंग करने के लिए तो उनके पास आज चलते हैं तो यही है वह लाश और की शोरूम और अगर आपको पेंटिंग परिंटिन दो को हैँ तो प्रॉलम नहीं है और ब्राइंक आती है तो भी आप इसली कर सकते हैं तो भाई यह है दागा यह चौक तो इसे हम इस तरीके से पकड़ के लगाएंगे यह लाइनिंग करने के लिए काम आता है भाई इसको लाइन जिसे हम ग्रेस केते हैं उसको कैसे खीची जाती है तो इस तरीके से पकड़ेंगे अब यहाँ बनाएंगे और शुब दिपावली दिपावली दिखा जाएगा तो इस तरीके में पकड़ेंगे यह हमारे लाइन आ गए जर क्लोजुम में दिखाऊ यहाँ आई लाइन तो अभी फिर उस तरीके सर्म पर दूसरी लाइन भी बनाएंगे भाई शुब दिपावली लिखा जाएगा इसमें कार जाएगा जाएगा लाइन आ ढुकि अ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो एजल कि अ जिए याई बोब किसे बनाया रहा है इस परिखे अप्रों कि पर सब्सक्राइब होदी थी यह है आप वड़ा वाद 20 की जानते हो लेसिंग करना यांते हो डाइंग जानते हो लाइंग जानते हो लाइंग बंद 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 हुआ बंद थाइंग जानते हो खोड़ा इस बन्यूश्च अपान सबस्फेट झाल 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 पर झाल कर दो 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 झाल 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 झाल